हलो एब्रिवोन वालकम टू खुशी की दुनिया कुशी की दुनिया में आपका बहुत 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 भागत है दोस्तों हम बात करते हैं कि बहुत ही फेमस बुक है यह जिसका नाम है टैन एक्स रूल यह बुक पब्लिस हुई थे 2006 यह न्यू यू यूर्ट के बेस्ट सेलिंग ऑथर की बुक है सबसे बड़ी गल्दी जो हम लोग करते हैं वो यह है कि लोग अपनी गोल कभी भी बहुत बड़े सैट नहीं करते हैं टैनेक्स रूल जो बुक है वो यह समझाने के लिए कि किस लेवल का एफॉर्ट्स एन थिंकिंग रिक्वाइड है सक्सेस होने के लिए अपनी कैपेबिलिटीज के लेवल से काफी उपर आ करके देखना और इंप्लेमेंट करना ही टैनेक्स रूल कहलाता है इसलिए अपने गोल को अपनी कैपेबिलिटीज के दस गुना ज्यादा तक करताय करना होगा हमारे एक्सन और सोच ही रीजन होते हैं जहां पे हम आज अपने लाइफ में है इसलिए टैनेक्स रूल के अकोडिंग सोचना और एक्सन करना होगा और हमारे एक्सेंस और सोच ही रीजन होता है आज हम जहां पर है जो से पोजिशन में अगर कुछी है या फिर दुखी है इसलिए 10X रूल के अकोडिंग सोच ना होगा, काम करना होगा जब हमें सक्सेस मिल चुकी होती है तब भी काम क्यों करना है कई लोग सोचते हैं क्योंकि हमें कुछी तब मिलती है जब हम लाइफ की कुछ चीज़े एकमप्लेस्ट करते हैं और हम अपने रीजन, अपने सक्सेस को लिमिट करना 10X रूल को ना मानना है 10X रूल में अपने आपको गोल से 10 गुना ज्यादा सेट करना है जो भी हम सोचते या हमको चाहिए होता है और उसके बाद वो करना है वो जो 10 गुना रिजल्ट पाने में लगेगा इस 10X रूल के अकोर्डिंग चार मिस्टेक्स हम अकसर करते हैं पहली गलती होती है कि गोल बहुत लो सेट करना दूसरी गलती होती है ये नहीं समझ पाते कि कितना action required है उस गोल को अच्छे से करने के लिए तीसरी गलती competition पर ध्यान देना नहीं है अपने सेक्टर में बहुत अच्छा करना है चोथी गलती होती है ये समझ नहीं पाते कि क्या problem क्या आ सकती है आगे और कोई भी person कोई भी goal जो हम set करते है वो मुश्किल ही होता है उसे क्यों नहीं हम अपने goal की सुरवात higher set करके ही करें बहुत सारे लोग सिर्फ काम कर रहे हैं ना कि passion को change कर रहे हैं बिकर सायद उनकी salary बहुत कम है income बहुत कम है या तो हम अपने ही goals या dreams को पूर्यो कर सकते हैं या फिर कोई और हमें किसी काम के लिए use करेगा उतनके profit के लिए कभी भी हमको अपने target कम नहीं करने हैं सिर्फ अपने actions को लगातार बढ़ाना है जब हम success की important नहीं समझते तो success कभी भी नहीं मिलती है झाल लोग बोलते हैं कि success ही सब कुछ नहीं होता बिल्कुल सही बोलते हैं पर important तो है ये कहना कि success ही सब कुछ नहीं होती है हमको ये excuses देता है अपने vision को limit करने के लिए और success पाना हमारी duty है इसको option की तरह ना देखे सिर्फ एक चीज या इनसान पर dependent रहना for success एक बहुत बड़ी गलती है वीनर जो होते हैं वो अलग-अलग जगह से success ले आते हैं और अगर इसी को politician बहुत सारे promises करते हैं बट आपकी success उन पर depend नहीं होती है सिर्फ आपको ही अपने लिए महनत करनी बढ़ती है जब कोई और successful होता है तो ये एक sign है कि ये possible है हमको इससे inspiration लेनी चाहिए जो लोग blame करते हैं life में successful ना होने पे वो वैसे भी successful नहीं हो सकते हैं victim thinking होना कभी भी help नहीं गड़ता है अगर आप अपने ही जीतने का credit लेने को ready नहीं है तो अपने भी हार की responsibility लेना सीख ले और जब भी कोई unplanned चीज़े सामने आती है तो ये समझ ले कि हमें इसा कैसे तयार रहे सकते हैं future के लिए वो ready रहे वो करने के लिए ready रहे सब को drive करना बंद करे और अपने लिए करे आपको जो चाहिए अगर लोग comment करे तो आप सब कुछ सही कर रहे है money और power ही attention फोलो करता है average search या average actions से कभी भी इसे बाहर नहीं निकलने देता हमको starting में बड़ा ना सोच पाना ही हमको बड़ा नहीं गंड होने देता है जो top achievers होते हैं वो copy या complete नहीं करते वो बस dominate करते है जिस हिसाब से industry चल रही होती है उसी तरीके से काम कर ना करे अपने तरीके ढूंडे अपना self improvement करे आपको first होने की ज़रत नहीं है बस आपको best होने की ज़रत है अपने level पे आप कर सकते हो वो सब काम जो आप सोचते हो आपको अपने काम को ले करके obsessed होना पड़ेगा because इसके बिना कुछ भी possible नहीं हो पाता और कोई नहीं कर पाया आज तक obsession होना disease नहीं है gift है under commit करके over deliver करना stupidity है बलकि over commit करो और ढूंडो कि उसको maximum goals कैसे achieve किया जा सकता है भीड को follow मत करो भीड को lead करो एक trend है जो बेहत interesting है job जो लोग cost cutting करते हैं focus करते हैं saving पर इसके साथ energy effort और credit भी कम होती जाती है success garden की तरह है लगातार मेनत और care भी चाहिए होती है इसको last minute में तयारी करना चीजे delay करने का एक तरीका है पहले से तयारी करो और action लो जब भी जरूरत पढ़ सके डरना एक signal है कि हमको immediately उस पर काम करना है डर को बढ़ाना नहीं है इंतजार करके time कैसे manage होगा ये सोचना नहीं है focus करना है हमको हमारे काम अपनी priority को समझना है तभी हम balance कर सकते हैं चीजों को time भी manage होता है सही ढंग से कोई भी हमें successful नहीं बना सकता है कमजोड लोग हमें सा criticism के बाद रुख जाते हैं जो लोग customer नहीं है उनका satisfaction भी बहुत बड़ा है then only customer satisfaction क्यूंकि बहुत लोग है आसपास में बट खरीद नहीं रहे हैं वो भी एक issue है वो भी समझना पड़ेगा और customer acquire करना ज्यादा important होता है then customer satisfaction customer के problem avoid नहीं किजा सकती है वो problem हम solve कर सकते हैं कैसे? powerful companies और brand हर जगह दिखाई देता है अगर हमको revenge लेना है तो बहुत successful होना पड़ेगा जिंदगे में उसको लिए efforts चाहिए होती है successful लोगों की thoughts and application duplicate करे और हर चीज को ऐसे start करें कि वो possible है यानि कि believe करें अपना attitude वो ही लाए कि solution मिल जाएगा अपने आपको overthinking और paralyzed होने से रोके focus करे action पर हर चीज possible है action के साथ में routine तरीके और सोच को challenge करे यह मत सोचे कि काम कितना है और यह सोचे कि result होगा कैसा होगा कैसा आएगा पहले commit करो बाद में figure out करो कि कैसे करना है अपने से बैतर लोगों को ढूंडो और 10x success rules के लिए यह सारे चीजे बहुत important है यही 10x rule, books rule यानि की 10 गुना success का formula है अगर आप इसको concentrate करके सुना चाहते तो slow slow में सुन लिजे point wise thank you for listening this audio इसी बात पर रखिया अपना क्याल अपने आसपास वाले लोगों को ख्याल और learnings को अपने life में implement करते रहेगा thank you so much